गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज 3.2 कर रहे थे। इस एक्सरसाइज में हमने एचसीएफ के बारे में पढ़ा। एचसीएफ कैसे फाइंड करेंगे, हमने थ्री मेथड्स पढ़ा उसके बारे में। फर्स्ट था आपका listing their common factors, number two prime factorization method and third long division method. अब एचसीएफ बेस्ड हम लोग प्रॉब्लम्स कुछ देखेंगे। ये आपका प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है आपका फोर फाइव सिक्स सेवन और एट। हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पहले पढ़ेंगे। Find the greatest number that divides 198 and 360 without leaving a remainder. आप बताओ कि वो ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा होगा दैट डिवाइड्स, जो दोनों को डिवाइड कर दे without leaving a remainder. Remainder को आ, कोई रिमाइंडर नहीं आना चाहिए, वैसा ग्रेटेस्ट नंबर बताओ आप। तो हम लोग इसका क्या निकालेंगे, ग्रेटेस्ट नंबर निकालने के लिए हम लोग एचसीएफ निकालेंगे इन दोनों का। एचसीएफ का फुल फॉर्म भी होता है आपका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। सॉल्यूशन देखेंगे हम इसका। The greatest number that divides 198 and 360 without leaving a remainder is, वो नंबर क्या है, HCF of 198 and 360। पहले हम इन दोनों का एचसीएफ निकालेंगे। ये हमने लॉन्ग डिवीज़न से निकाला है जो हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में पढ़ा था। इसको हम डिवाइड करेंगे वन टाइम में तो ये 198 आएगा, आपका रिमाइंडर क्या आ गया 162। फिर मैंने आप लोगों को बताया था ये आपका जो 198 है वो क्या बन जाएगा, ये डिवाइज़र था आप उसके बाद ये डिविडेंड बन गया है ना, बीच में आ गया। 162 को हमने वन टाइम में लगाया तो आपका रिमाइंडर आया 36। फिर उसके बाद 162 आपका यहाँ पे आ जाएगा। फिर हमने फोर टाइम्स में लगाया तो 144, फिर भी आपका रिमाइंडर बच गया तो फिर हम इसको यहाँ पे बीच में ले आएंगे। फिर 18 से हमने 36 को डिवाइड किया तो टू टाइम्स में ये पूरी तरह से डिवाइड हो गया, रिमाइंडर कुछ भी नहीं आया। तो दो रिक्वायर्ड नंबर, तो हम लोग का रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा 18, ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव में। Find the greatest number that will divide 400, 435 and 541 leaving 19 and 14 as remainders respectively. अब देखो यहाँ पे आपका रिमाइंडर्स ये तीन आप लोग को बता दिया है, वैसा ग्रेटेस्ट नंबर आप लोग को फाइंड करना है जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फोर में किया था। लेकिन यहाँ पे आपका रिमाइंडर एक भी नहीं बच रहा था विदाउट लिविंग। यहाँ पे आपका रिमाइंडर है फोर हंड्रेड का रिमाइंडर में आया आएगा नाइन और फोर हंड्रेड थर्टी फाइव का टेन और फाइव हंड्रेड फोर्टी वन का फोर्टीन, क्योंकि यहाँ रिस्पेक्टिवली लिखा हुआ है, जिस तरह से नंबर है वैसे ही उसका रिमाइंडर भी है।
तो find the HCF with division method. Division method हमने पढ़ा क्वेश्चन नंबर थ्री में, उस तरह से आपको फाइव में भी निकालना है। इसका सोल्यूशन देखेंगे हम। ये आपका नंबर था और लिविंग रिमाइंडर, इसका रिमाइंडर नाइन, इसका टेन और इसका फोर्टीन। तो फोर हंड्रेड में हम लोग नाइन माइनस करेंगे जो रिमाइंडर आया था, तो क्या होगा ये थ्री हंड्रेड नाइन्टी वन। फिर फोर हंड्रेड थर्टी फाइव में हमने टेन माइनस किया तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। फिर फाइव हंड्रेड फोर्टी वन में हमने माइनस किया फोर्टीन, तो क्या आ गया फाइव हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। अब इन तीनों को हम लोग एच सी एफ निकाल देंगे विथ लॉन्ग डिवीज़न मेथड से। पहले ये दोनों नंबर है आपका थ्री नाइन्टी वन और फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ देखो हमने किया है वन टाइम में हमने इसको लगाया तो क्या आ गया आपका थ्री हंड्रेड नाइन्टी वन, रिमाइंडर आपका थर्टी फोर, फिर थ्री नाइन्टी वन कहाँ आ जाएगा यहाँ पे, फिर थर्टी फोर को हम इसको डिवाइड करेंगे तो आपका यहाँ पे रिमाइंडर आएगा सेवनटीन। फिर सेवनटीन ये आपका फिर से थर्टी फोर बीच में आया डिविडेंड बन करके, तो ये सेवनटीन से थर्टी फोर टू टाइम्स में पूरी तरह से डिवाइड हो गया। यहाँ पे सेवनटीन आया, इन दोनों का इससे हमने निकाला तो हमने पढ़ा था, फिर इसी से हम लोग तीसरा को निकालेंगे, थर्ड वाले नंबर को निकालेंगे। तो सेवनटीन डिवाइड किया हमने five hundred twenty seven, three बार में फिफ्टी वन, वन यहाँ से आया आपका माइनस करके सेवनटीन, फिर सेवनटीन वन जा सेवनटीन, तो ये सेवनटीन से भी ये भी डिवाइड हो गया। तो इन तीनों का आंसर क्या आ गया, सी एफ ऑफ सेवनटीन, ये सेवनटीन आंसर आ गया आपका। आगे हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स में। Find the largest number that divides 92 and 74 leaving two as remainders. यहाँ पे आपको लार्जेस्ट नंबर आपको फाइंड करना है, लेकिन इन दोनों को डिवाइड करने पर वो लार्जेस्ट नंबर रिमाइंडर में क्या आता है, टू एज रिमाइंडर, दोनों में टू है। इससे भी डिवाइड करेंगे तो टू रिमाइंडर आ रहा था और इससे भी टू, तो इन टू को हम लोग माइनस कर देंगे जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फाइव में किया था। ठीक है, सोल्यूशन देखेंगे हम इसका सिक्स का। ये नंबर था आपका लिविंग टू एज रिमाइंडर, दोनों में हमने टू माइनस कर दिया, ninety two minus two equal to ninety, seventy four minus two to seventy two. अब ऐसे अब दोनों का निकालेंगे हम लोग, सेवेंटी टू यहाँ और जो बिगेस्ट नंबर है, जो लार्जेस्ट है वो डिविडेंड, इसको हमने वन टाइम में लगाया तो सेवेंटी टू, फिर इसको हमने माइनस किया तो एटीन, फिर ये सेवेंटी टू कहाँ आ जाएगा आपका यहाँ बीच में, तो फोर टाइम्स में ये आपका सेवेंटी टू एटीन के टेबल में आता है, तो ये आपका पूरी तरह से डिवाइड हो गया। तो एच सी एफ क्या आ गया आपका एटीन, ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन में।
Three drums contain 36 litres, 45 litres and 72 litres of oil. तीन यहाँ ड्रम है जिसमें आपका अलग-अलग लीटर्स वो कंटेन करता है, रख, रख, उसमें रख पाएंगे हम लोग। What biggest measure can measure all the different quantities exactly? अब बताओ कि वो कौन सा बिगेस्ट नंबर होगा जो इन तीनों को डिफरेंट, अ, जो क्वांटिटीज़ दिया होगा उसको एग्जैक्टली मेज़र कर पाएगा। तो हम लोग इसका भी एचसीएफ निकालेंगे, इसका हम लोग देखेंगे सोल्यूशन। ड्रम्स कंटेन ये आप लोग पढ़ चुके हैं और 36 लीटर, 45 लीटर, 72 लीटर। तो the biggest measure can measure all the quantities exactly, तो so we should find the HCF of 36, 45 and 72। हम लोग तीनों का एचसीएफ करेंगे। 36, 45 को पहले हम लेंगे, यहाँ तीन, तीन नंबर है आपका, तो पहले इन दोनों को लेंगे। 36 से हमने इसको डिवाइड किया, वन टाइम में 36 माइनस करके 9, फिर ये 36 आपका यहाँ पे 4 टाइम्स में 36 आपका डिविजिबल हो गया। फिर इसी 9 को हम लोग थर्ड नंबर से करेंगे, 9 ये 8 टाइम्स में 72, ठीक है। तो क्या आ गया बिगेस्ट मेजर आपका 9 litres, answer 9 litres. Last question पढ़ेंगे हम लोग एक्सरसाइज का, question number 8। Rishita has two pieces of cloth. One piece is 72 inches wide and other pieces is 90 inches wide. Wide. ये आपका, अ, रिशिता ना, अ, नाम की कोई लड़की है, इसके पास दो पीसेस कपड़े के हैं, एक पीस आपका 72 इंच का है और दूसरा 90 इंच वाइड है, चौड़ा है। She wants to cut both pieces into strips of equal width that as wide as possible. How wide, uh, should she cut the strips? तो आप बताओ कि वो, वो कितने स्ट्रिप्स, हाउ वाइड, वो कितना चौड़ा स्ट्रिप्स वो काट पाएगी। इसका भी हम लोग एचसीएफ ही निकालेंगे। सॉल्यूशन देखेंगे इसका। One piece is 72 inches wide and other piece 90 inches wide. तो she have to find the HCF of 72 and 90. उसको 72 और 90 का एचसीएफ निकालना होगा। तो से-, 72 हमने वन टाइम में किया, 72, 18 आपका रिमाइंडर आया। फिर 18 को 4 से डिवाइड, अ, 4 बार में हम लोग करेंगे, 4 टाइम्स में, तो 72 ये आपका पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। तो आपका क्या आंसर आ गया, 72 इंचेस। 72 इंचेस का वो स्ट्रिप बनाएगी, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 9 और 10 हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक आप इसको अपने कॉपी में अच्छे से लिख लोगे, अच्छे से फेयर कर लोगे, ओके।